नमस्कार, आप देख रहे हैं न्यूज़ 24 और मैं हूं मधुबाला आपके साथ। pappu yadav ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पर जमकर निशाना साधा है। जी आपको बता दूं, pappu yadav का साफ तौर पर कहना है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी डरे हुए हैं, वो डर चुके हैं, इसीलिए उनके सपने में भी प्रियंका गांधी और राहुल गांधी ही आ रहे हैं, क्योंकि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हर जगह बात बात में राहुल गांधी और प्रियंका गांधी का ही जिक्र कर रहे हैं। आगे और pappu yadav ने क्या कुछ कहा है मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगी, तो वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी डरे हुए हैं, Rahul-Priyanka मोदी जी के सपने में भी आते हैं। यही कारण है कि बात बात में राहुल तथा प्रियंका की बात करते हैं। महंगाई, बेरोजगारी, 15 लाख खाते में आने की बात, नोटबंदी से हुए नुकसान तथा लॉकडाउन के कारण बंद हुई हजारों छोटी बड़ी फैक्ट्रियों की बात नहीं करते हैं। अच्छे दिन तो नहीं आए, लेकिन भाजपा के अंतिम दिन आ गए हैं। इस चुनाव कांग्रेस की जीत होगी। उक्त बातें पूर्णिया से निर्दलीय चुनाव लड़ रहे pappu yadav ने धनबाद में कही है। जी आपको बता दूं, pappu yadav ने धनबाद से इंडिया गठबंधन की प्रत्याशी अनुपमा सिंह के समर्थन में चुनाव प्रचार के लिए आए थे और संवाददाता से सम्मेलन को संबोधित कर रहे थे। बैंक मोड़ के एक होटल परिसर में आयोजित संवाददाता सम्मेलन में pappu yadav ने कांग्रेस तथा राहुल गांधी की जमकर प्रशंसा की। उन्होंने कहा कि कांग्रेस ने देश को बहुत कुछ दिया है, देश का विकास कांग्रेस ने ही किया है। भाजपा के शासनकाल में देश को महंगाई, बेरोजगारी, भ्रष्टाचार तथा चंद पूंजीपतियों का विकास देखने को मिला। कांग्रेस की परंपरागत सीट होने के बाद भी पूर्णिया लोकसभा राजद के कोटे में चले जाने तथा उन्हें pappu yadav को टिकट नहीं मिलने के कारणों से सवाल पर कोई सीधा जवाब pappu yadav ने नहीं दिया। उन्होंने कहा कि कांग्रेस ने उन्हें धैर्य, लड़ने की क्षमता तथा मोरल सपोर्ट दिया है, यही कारण है पूर्णिया से निर्दलीय चुनाव लड़ रहे हैं। pappu yadav ने बगैर नाम लिए भाजपा के उम्मीदवार पर कटाक्ष किया और कांग्रेस के प्रत्याशी को धनबाद के सांसद के लिए सबसे उपयुक्त बताया। मौके पर कांग्रेस के जिलाध्यक्ष संतोष सिंह, जिला कार्यकारी अध्यक्ष राशिद रजा अंसारी, प्रभात सुरोलिया, सुंदर यादव, सतपाल सिंह ब्रोका, कामता पासवान, रामजी भगत सहित अन्य मौजूद थे। pappu yadav ने सोमवार को कांग्रेस प्रत्याशी अनुपमा सिंह के पक्ष में जनसंपर्क अभियान चलाया, सभा भी की। साथ ही साथ आपको ये भी बता दूं, pappu yadav बारमुड़ी, बसेरिया, बरमाशिया, निरसा, झरिया, कतरास क्षेत्र का दौरा किया। कांग्रेस नेता सुंदर यादव के घर भी गए, वहां उनका स्वागत, भव्य स्वागत किया गया। तो जैसा कि आपने सुना, pappu yadav ने नरेंद्र मोदी पर क्या कुछ बोला। नरेंद्र मोदी पर pappu yadav का साफ तौर पर कहना है कि नरेंद्र मोदी डर चुके हैं, वो डरे हुए हैं, इसीलिए बात बात पर प्रियंका गांधी और राहुल गांधी का जिक्र करते हुए नजर आ रहे हैं। प-, pappu yadav का यह भी कहना है कि जब भी नरेंद्र मोदी बिहार दौरे पर आते हैं तो बेरोजगारी के मुद्दे पे कभी बातचीत नहीं करते हैं, लॉकडाउन की बातचीत पे कभी भी बात नहीं करते हैं। और आगे pappu yadav ने यह भी कहा कि जो भी कोरोना काल में जो भी कुछ हुआ था उस पर भी नरेंद्र मोदी का कोई भी जिक्र नहीं था, इसलिए इससे साफ पता चलता है कि नरेंद्र मोदी काफी डरे हुए हैं। इस पे आप सबकी क्या राय कमेंट बॉक्स में लिखकर जरूर बता दीजिएगा। फिलहाल इस वक्त की खबर में इतना ही और ऐसे ही तमाम खबरों के लिए देखते रहिए ek news24। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, साथ ही हमारे YouTube चैनल ek news24 को सब्सक्राइब करें। यदि आप हमारे फेसबुक पेज को देख पा रहे हैं तो हमारे फेसबुक पेज को फॉलो करें। धन्यवाद।